नमस्कार दोस्तों, Manoj IAS कोचिंग में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग इंडियन Polity एंड कॉन्स्टिट्यूशंस के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग ये देखते हैं कि सिविल सर्विस एग्जाम में प्रीलिम्स में किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं और कितने क्वेश्चंस आते हैं, और मेंस में किस तरह से क्वेश्चंस आते हैं, और हम लोगों को जो है Indian Polity and constitution it means GS paper two कैसे तैयार करनी चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि प्रीलिम्स, प्रीलिम्स में दो पेपर होता है, एक होता है जीएस, दूसरा होता है CSAT। जीएस में एक सेक्शन है Indian Polity and constitution, Indian Polity and constitution and Panchayati Raj. तो हम लोग को ये देखना है कि इंडियन Polity एंड कॉन्स्टिट्यूशंस हम लोग कैसे तैयार करें जिससे हम लोग का पीटी, मेंस, इवन के इंटरव्यू में भी हम लोग कैसे सवाल को जो है अच्छे तरह से सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो जब हम लोग देखते हैं प्रीलिम्स में, तो प्रीलिम्स में कहीं ना कहीं से हम लोगों का इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस में हार्डल नज़र आता है। कुछ क्वेश्चंस तो इतने आसान होते हैं या कुछ क्वेश्चंस ऐसे ए, ए, इतने इजी होते हैं इंडियन Polity एंड कॉन्स्टिट्यूशन से, वो हम लोग क्या करते हैं कि आसानी से सॉर्ट आउट कर देते हैं। लेकिन कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसको हम लोग आसानी से सॉर्ट आउट नहीं कर पा रहे हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस को सॉर्ट आउट करने के लिए हम लोगों को कहीं ना कहीं से जो बेस है, बेस के साथ साथ जो थॉट है उसको भी हम लोगों को क्या करना होगा, स्ट्रोंग करना होगा। इसका मतलब ये हुआ कि बेस स्ट्रोंग तो तब होगा जब हम लोग एनसीईआरटी पढ़ें या जो छोटी-छोटी चीज़ें पढ़ते हैं वो पढ़ें, लेकिन थॉट स्ट्रोंग तो तब होगा जब हम लोग एनसीईआरटी के बियॉन्ड कुछ, कुछ चीज़ों को पढ़ें और साथ में जो है हम लोग क्या करें कि करेंट की चीज़ों को Polity के साथ कोरिलेट करते हुए चलें। लेकिन हमको जहाँ तक अंदाज़ा है कि हम लोग Polity के क्वेश्चंस को बहुत अच्छा से सॉर्ट आउट क्यों नहीं कर पा रहे हैं, तो शायद इसके पीछे रीजन ये है कि सिर्फ और सिर्फ हम लोग पीटी में फोकस करते हैं, मेंस में फोकस नहीं करते हैं। और जो लोग मेंस में फोकस कम करते हैं तो कहीं ना कहीं से पीटी में उसका हार्डल जो है हर हमेशा बरकरार रहता है, क्योंकि PT prelims one of the challenging task है सिविल सर्विस एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए। तो हम लोग जब देखते हैं प्रीलिम्स, then mains. क्योंकि जब तक हम लोग मेंस को थोड़ा बहुत अंडरस्टैंड ना करें तो प्रीलिम्स होना कहीं ना कहीं से हम लोगों के लिए टफ हो जाता है और ये जो है दिन ब दिन चैलेंजिंग टास्क बनता जाता है। लेकिन उससे भी पहले एक बहुत अहम चीज़ है सिलेबस, क्योंकि हम लोग चीज़ें देखते तो हैं लेकिन स्किप कर देते हैं, क्योंकि बार-बार सिलेबस को हम लोग अगर देखें तभी हम लोगों को पता चलेगा कि हम लोगों को कौन सी चीज़ें पढ़नी है और कहाँ-कहाँ से चीज़ें पढ़नी है। और साथ में जो है अगर हम लोग पिछले टेन इयर्स के पीटी और मेंस के क्वेश्चंस को भी देखें तो हम लोगों को इस चीज़ का अंदाज़ा होगा कि प्रीलिम्स में कहाँ से क्वेश्चंस आते हैं, कौन-कौन से चैप्टर से क्वेश्चंस आते हैं और मेंस में कहाँ-कहाँ से क्वेश्चंस आते हैं और कौन-कौन से चैप्टर से क्वेश्चंस आते हैं। तो इससे भी ज़्यादा अहम चीज़ अगर है कुछ तो वो है कि हम लोगों को सिलेबस को अच्छे से देखना होगा और सिलेबस को अच्छे से अंडरस्टैंड करना होगा। और वो हम लोग कैसे अंडरस्टैंड करें, तो हम लोग देखते हैं कि Indian polity and constitution GS paper two में कौन-कौन सा सेक्शन है। सबसे पहले तो हम लोग क्या देखते हैं, सेक्शंस को देखते हैं। तो पहला जो सेक्शन है वो क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India. लेकिन ज्यादातर लोग क्या देखते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India को ही देखते हैं और ज्यादातर स्टूडेंट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India को ही पढ़ते हैं। बाकी जो तीन सेक्शन है उसको बहुत कम देखते हैं और उस पर बहुत कम अंडरस्टैंड करते हैं। तो पहला तो हो गया कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India. दूसरा क्या है, <coughs> सोशल जस्टिस। अब हम लोग बात करेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India का रिलेशन सोशल जस्टिस के साथ क्या है। और तीसरा जो सेक्शन है वो क्या है, गवर्नेंस। और हम लोग ये भी देखेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India का सोशल जस्टिस के साथ क्या रिलेशन है और सोशल जस्टिस ऑफ India का गवर्नेंस के साथ क्या रिलेशन है। और इसको जब तक हम लोग बारीकी से ना समझें, अच्छे से ना देखें, तो कहीं ना कहीं से हम लोगों का जो है प्रॉब्लम जो है वो बरकरार रहता है। और फिर हम लोग कहते हैं कि पीटी इस बार भी हम लोगों का नहीं हुआ। क्यों? कुछ लोग करते क्या है कि इंटरनेशनल रिलेशंस बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं और प्रीलिम्स देने जाते हैं। ठीक है, इंटरनेशनल रिलेशन से अगर आपके एक दो सवाल आते हैं तो आपके सेवेंटी परसेंट सवाल तो यहाँ से आते हैं ना।
कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India से। तो आपको जो है सबसे ज्यादा ध्यान किस पे देने की जरूरत है? कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India पे ध्यान देने की जरूरत है। आप जो है पीटी देने जा रहे हैं और गवर्नेंस बहुत ज्यादा पढ़ के जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं से आपके साथ क्या होगा, प्रॉब्लम होगा। तो इन प्रॉब्लम्स को, इन हार्डल्स को सॉर्ट आउट करने के लिए हम लोगों को सबसे जरूरी है कि ये टेन इयर्स का अगर क्वेश्चन पेपर ले ले प्रीलिम्स का और मेंस का, तो हम लोग बहुत अच्छे से क्या कर सकते हैं, इन सारी चीजों को समझ सकते हैं। और ये भी हम पता कर सकते हैं या जान सकते हैं कि कौन-कौन से चैप्टर से किस-किस तरह के सवाल आते हैं और क्वेश्चन का जो नेचर है वो क्या है। तो इन्हीं, इसी, इन्हीं चीजों को ध्यान, इन्हीं चीजों को हम लोग अगर अच्छे से देख लें तो हम लोग का जो है बहुत अच्छा हो सकता है प्री, मेंस और इंटरव्यू। तो हम लोग बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India की। तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India के लिए सोर्सेस क्या है, ये तो पता है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India पढ़ना है, लेकिन क्या पढ़ना है भाई, तो कौन सा चीज पढ़ना है, कौन कौन सी किताबें पढ़नी है। तो इसके लिए मैं आप लोगों को कुछ ही बेसिक बुक बताऊंगा, और वो क्या है। सबसे पहला है लक्ष्मीकांत, दूसरा क्या है डीडी बासु या पीएम बख्शी। अगर पीएम बख्शी रखें तो ये ज्यादा बेहतर है इन कंपैरिजन टू डीडी बासु, क्योंकि बहुत अच्छे ऐसे बच्चे हैं जिनको डीडी बासु की लैंग्वेज जो है बहुत टफ लगता है, आसान नहीं लगता है। लेकिन आपको लक्ष्मीकांत के साथ एक बुक पीएम बख्शी या डीडी बासु जरूरी चाहिए और वो रखना ही होगा। तो अगर हम लोग बात करते हैं, ये दोनों किताब अगर हम लोग पढ़ते हैं तो हम लोगों का जो है कॉन्स्टिट्यूशन में एक बहुत अच्छा अंडरस्टैंडिंग हो सकता है। जब बहुत अच्छा अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा या इन Polity को बहुत अच्छे से समझ लेंगे तो आपका पीटी में लगभग 70% क्वेश्चंस इसी सेक्शन से आते हैं। तो क्या आप 70% क्वेश्चंस को सॉर्ट आउट नहीं कर सकते हैं? आसानी से कर सकते हैं। लेकिन होता क्या है कि हम लोग जब पीटी देने जाते हैं तो ये दो सेक्शन पढ़ते हैं या तीन सेक्शन पढ़ते हैं, और जब मेंस देने जाते हैं तो सिर्फ और सिर्फ यही सेक्शन पढ़ते हैं, क्योंकि हम लोग को अंदाजा नहीं है। इसी को क्या करने के लिए, सॉर्ट आउट करने के लिए हम लोगों को जो है सिलेबस को बारीकी से देखना और टेन इयर्स का जो क्वेश्चंस पेपर है उसको बारीकी से देखना बहुत ही जरूरी है। दूसरा जो सेक्शन है social justice. Social justice means social justice, जैसे ही हम लोग सोशल जस्टिस की बात करते हैं, सामाजिक न्याय की बात करते हैं, तो समाज में न्याय किसके द्वारा? कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा ना। समाज में जो न्याय की बात करते हैं किसके द्वारा? कॉन्स्टिट्यूशंस के द्वारा। जब कॉन्स्टिट्यूशंस के द्वारा समाज में न्याय की बात हम लोग करते हैं तो जब तक कॉन्स्टिट्यूशन को अच्छा से ना समझे तो क्या सामाजिक न्याय के बारे में हम लोग डिस्कस कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। तो ये क्या है? फर्स्ट स्टेज है, तो ये क्या है? सेकेंड स्टेज है। तो इसके लिए भी हम लोगों को जो है सोर्स जानने की जरूरत है, क्योंकि लोग फर्स्ट सेक्शन, इस सेक्शन में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India में लोग बहुत ज़्यादा लोगों के पास सोर्स है और बहुत ज़्यादा लोग पढ़ते हैं, लेकिन इस सेक्शंस के लिए लोग जो है ना ही तो मेहनत करते हैं और ना ही तो सोर्स निकालते हैं। इसके लिए जो अहम सोर्स है वो है योजना। दूसरा है कुरुक्षेत्रा, दूसरा है कुरुक्षेत्रा। कुरुक्षेत्रा का कुछ अहम सेक्शन या अहम चैप्टर, कुछ ही चैप्टर, लेकिन योजना आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। किसके लिए? सोशल जस्टिस के लिए। साथ में सोशल जस्टिस के लिए न्यूज़पेपर भी आपको क्या करेगा, बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। न्यूज़पेपर का रोल जो है ये ओवरऑल जीएस पेपर टू को तैयार करने के लिए न्यूज़पेपर का बहुत ज़्यादा अहम रोल है। साथ में मैगजीन है तो मैगजीन का भी अहम रोल है। तो आपको ये जो सेक्शंस है इसको जो है मैगजीन, मैगजीन से, न्यूज़पेपर से और साथ में योजना वगैरह से आपको क्या करने होंगे, तैयार करने होंगे। अब जाहिर सी बात है ये दोनों सेक्शन हो गया, तो थर्ड सेक्शन इज Governance। तो गवर्नेंस के लिए क्या पढ़े? ज्यादातर लोगों को ये भी कंफ्यूजन रहता है कि गवर्नेंस के लिए क्या पढ़े, और गवर्नेंस का सवाल जो आता है कहाँ से आता है, करंट से आता है, कैसे आता है, नहीं आता है। तो गवर्नेंस को पढ़ने के लिए एक बहुत अच्छा ऑथेंटिक सोर्स है, वो है A R C second, second administrative reform commission, और third and fourth last last section है I R. A R C second जब हम पढ़ते हैं तो इसमें से जो है हमको ये पता चलता है कि सिटीजन चार्टर क्या है, नहीं है, ये किस तरह से फंक्शन करता है, नहीं करता है, इसमें बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है। गुड गवर्नेंस, ई गवर्नेंस।
how to control, तो इन सारी चीज़ों को जब हम लोग देखेंगे तो ये कहाँ से कवर करेंगे हम लोग, ये जो है एआरसी सेकंड। जब एआरसी सेकंड हम लोग पढ़ते हैं तो हम लोग को क्या पता चलता है कि गवर्नेंस का जो सेक्शन है वो क्या हो रहा है, कहीं ना कहीं से कंट्रोल हो रहा है। जैसे हम लोग बात करते हैं ethics in governance, ethics in administration, तो ये सारी चीज़ें हमको कहाँ मिलेगा, वो कहीं ना कहीं से यहाँ मिलेगा एआरसी सेकंड में। और इंटरनेशनल रिलेशंस को पढ़ने के लिए हम लोग जानते हैं कि इंटरनेशनल रिलेशन के लिए कोई एक बेसिक किताब खरीद लें और उसको पढ़ लें और उसको करेंट के साथ क्या करें, कोरिलेट करें। जब करेंट के साथ उसको कोरिलेट करेंगे तो आपका जो है कहीं ना कहीं से ये जो सवाल है, चार तीन चार सवाल जो कभी कभी पूछ देते हैं यूपीएससी मेंस में, तो वो आपके जो है सॉर्ट आउट हो जाएंगे। तो ये जो है सेक्शन जो है इंडियन Polity एंड कॉन्स्टिट्यूशंस का जो सेक्शंस है, तो पीटी में यहाँ से जो है बहुत ज़्यादा आपको हेल्प मिल रहा है, लेकिन मेंस में कितने 250 मार्क्स के क्या होते हैं, क्वेश्चंस होते हैं। जब 250 मार्क्स के क्वेश्चंस होते हैं तो जाहिर सी बात है ये जो चारों सेक्शन है, चारों सेक्शन से आपके पास सवाल आएंगे। जब ये चारों सेक्शन से आपके पास सवाल आएंगे तो इन सारे सवालों को कंप्लीट करने के लिए चारों सेक्शन को बहुत बारीकी से आपको क्या करना होगा, देखना होगा। और 250 जो आपके जो मार्क्स यहाँ आते हैं मेंस में, ये चारों सेक्शन से आते हैं। जब तक इन सारे चीज़ों को हम लोग अच्छे से ना देखें तब तक जो हम लोग जो है बहुत अच्छा नहीं कर सकते हैं। साथ में मैं ये कह रहा हूँ आप लोगों को कि आप लोग जब Polity तैयार करते हैं तो साथ में करेंट को लेते हुए चलें, क्योंकि Polity का बहुत अहम रोल है करेंट के साथ। जब तक आप करेंट के साथ Polity को कोरिलेट करके नहीं पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं से Polity आपके लिए हार्डल बनता जाएगा और ये हार्डल जो है दिन ब दिन बढ़ता जाएगा। तो इसलिए जो है करेंट भी ज़रूरी है। कुछ लोगों का मानना है कि कौन सा न्यूज़पेपर पढ़े, कौन सा मैगजीन पढ़े। आपको जो मैगजीन या जो न्यूज़पेपर अच्छा लगता है आप वही न्यूज़पेपर या वही मैगजीन पढ़ें, लेकिन जीएस पेपर टू को कंप्लीट करने के लिए करेंट होना बहुत ज़रूरी है। चाहे तो आप जो है मैगजीन से तैयार करें या न्यूज़पेपर से तैयार करें, लेकिन आपको जो है करेंट के साथ कंप्लीट तैयार करना है। दोस्तों आज हम लोग इतना ही बात करेंगे, लेकिन जब हम लोगों का पहला जब क्लास शुरू होगा तो आप लोग क्लास के साथ रहे। तो क्लास में हम लोग जो है स्टार्ट करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन से। कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन का डिफिनेशंस क्या है, क्या कितने पार्ट्स हैं, कितने शेड्यूल है, इन सभी चीज़ों पे बात करेंगे। और साथ में जो है कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म क्या है, इन पे इन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। लेकिन साथ में मैंने Polity में एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि Polity के कुछ कीवर्ड्स हैं और उन कीवर्ड्स को आपको बहुत अच्छे से जानना बहुत ही ज़रूरी है। जैसे फेडरलिज्म।
और बहुत सारी चीज़ें हैं इस तरह से। स्टेट है, डेमोक्रेसी है, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है। पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी और प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में क्या डिफरेंस है, या पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में या प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है क्या डिफरेंस है। तो इस तरह की कुछ जो है कीवर्ड्स हैं और साथ में की थॉट्स हैं, छोटे-छोटे थॉट्स हैं। तो इन सभी चीज़ों पे ध्यान देना हम लोगों को बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक हम लोग इन सभी चीज़ों पे ध्यान नहीं देंगे तो कहीं ना कहीं से फिर से हम लोग जो है वहीं लैप्स कर जाएंगे। तो जब हम लोग का क्लास स्टार्ट होगा तो हम लोग जो है डिफाइनिंग कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India से स्टार्ट करेंगे और वहीं से जो है हम लोग, अ, एक एक वन बाय वन जो है एक एक थॉट्स को और एक एक चैप्टर्स को हम लोग देखते चलेंगे। लेकिन इसमें एक हार्डल और है कि कुछ लोग कहते हैं कि सर क्या-क्या पढ़ना चाहिए कॉन्स्टिट्यूशंस में, बहुत सारे आर्टिकल्स हैं, 395 आर्टिकल्स हैं, अभी तो, अ, 395 आर्टिकल्स से भी ज़्यादा हो गए हैं, तो कैसे सारे आर्टिकल्स को याद रखें, क्योंकि जो है ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India वाले सेक्शंस में क्या पढ़ने हैं, आर्टिकल्स पढ़ने हैं, तो कैसे आर्टिकल्स याद करें। जब हम लोग क्लास में स्टडी करेंगे तो वन बाय वन जब एक एक आर्टिकल्स को पढ़ेंगे तो हम लोग जो है बार बार जब आर्टिकल्स को पढ़ेंगे, उससे रिलेटेड बहुत सारे केसेस को देखेंगे, तो हम लोग का जो है वो आर्टिकल्स क्या होगा, अंडरस्टैंड होता जाएगा और उस पर हम अंडरस्टैंड करते चलेंगे और साथ में जो है हम लोग उसको जो है याद भी करते चलेंगे। याद करने की जरूरत नहीं है, एक दो बार देखेंगे खुद ब खुद वो चीजें समझ में आ जाएंगी। और सारे के सारे आर्टिकल्स पढ़ने की जरूरत नहीं है, कुछ आर्टिकल्स हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उन्हीं से सभी आर्टिकल्स को हम लोगों को देखने की जरूरत नहीं है। कुछ आर्टिकल्स हैं जो हम लोगों को एक नज़र देखने की जरूरत है, याद करने की या बहुत ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है। लेकिन हाँ, कुछ आर्टिकल्स हैं बहुत अहम है, उसको हम लोग देखेंगे, जो हम लोगों की सिविल सर्विस तैयारी के लिए बहुत ही अहम है। आज हम लोग इतना ही रखते हैं दोस्तों, फिर हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। शुक्रिया, thank you.